युक्रेन पर रूस के आकरमन की वैसे युक्रेनी लोग अपना देश छोड़ने को मजबूर हैं सरनार्थियों के लिए युनाटेड नेशन्स हाई कमिशनर ने बताया कि रूसी आकरमन के मद्दे नजर एक करोड युक्रेनियन सरनार्थी विदेश भाग गए हैं या देश के अंदर विस्तापित हो गए हैं युनाटेड नेशन्स डिफ्यूजी अजन्सी के प्रमुक फिलिपो ग्रांडी ने कहा कि रूस और युक्रेन के बीच बढ़ते जगड़े के कारण लाकों युक्रेनियन अपने घरों से भागने को मजबूर हो गए हैं युनाच सी आर के आफिस ने कहा कि शनिवार तक विदेश भागे युक्रेनियाई लोगों की तादाद 3.38 मिलियन से उपपर थी कहा गया कि लगबग 2.38 शरणार थी करीब 2.65 मिलियन लोग पॉलेंड गए और करीब 1.80,000 रूस में शरण लिये हुए इस बीच इंटरनेशनल और्गनाजेशन फार माइग्रेशन ने कहा कि बद्वार तक युक्रेन के अंदर विस्तापित लोगों की संक्या 6.48 मिलियन होने का अनुमान है अंतर रास्तिय प्रवाज संग्ठन यानी IOM के अनुमान से पता चलता है कि युक्रेन विस्तापन के मामले में पिछले तीन सब्ता में ही सीरिया से आगे निकल चुका है जहां 2010 में भीशन युद की शुरुआत हुई थी सीरिया में अब तक एक करोड़ तीस लाग से अधिक लोग या तो विस्तापित हो चुके हैं या फिर देश छोड़कर चले गए है United Nations Agency का यह अनुमान शुक्करवार को पब्लिश एक डाक्यूमेंट में सामने आया है युक्रेन की मारियू पॉल सिटी काउंसिल ने दावा किया कि मारियू पॉल के निवासियों को उनकी इच्छा के खिलाप रूस ले जाया जा रहा है जबकि एक सांसत ने दावा किया कि उन लोगों को रूस के दूर दराज के इलाकों में जबरन मजदूरी कराने ले जाया जा रहा है सिटी काउंसिल के और से जारी बयान में काया गया कबजा करने वाले उक्रेंट से लोगों को रूस जाने को मजबूर कर रहे हैं इछले एक सब्ता में मार्यूपोल के कई हजार निवासियों को रूशी छेत्र में ले जाया गया है। योटूब पर देख रहे हैं, तो हमारे यूतूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ये वीडियो फेसबूक पर देख रहे हैं, तो हमारा फेसबूक पेज लाइक जरूर करें। पर इंपर्टिसमेंट प्लीस कॉंटेक्ट 705-109-1811